बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज की वीडियो देखने वाला है जो भी छात्र BCom 2nd semester में है, BCom 2nd semester में है, उन सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आप 2022 का जो पेपर देने वाले हैं वो पूरा पेपर लीक हो चुका है। 2022 में किस तरीके से आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ के क्या क्या आपको पढ़ना चाहिए वो पढ़ के आप 90% प्लस ला सकते हैं। 90% प्लस, जी हाँ, 90% प्लस 2022 के टॉप 10 लिस्ट में आने वाले हो। टॉप 10 का मतलब होता है कि आप यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं बाकी अपने कॉलेज में एक बेहतरीन रिजल्ट पाने वाले हो। टॉप 10 में आप आने वाले हो, सबसे बेहतरीन रिजल्ट पाना है या फिर आपको यूनिवर्सिटी में टॉप करना है तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। आपको एग्जाम से पहले भी हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देते हैं जो आपको पेपर में पूरे छपते होते हैं। तो आप सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि Paper Hacker को अभी सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो। यूपी के आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, डरने की जरूरत नहीं है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, बिहार से हो, उत्तराखंड से हो, कहीं से भी हो, एमपी से हो, सेमेस्टर वाइज यदि आपका पेपर है तो सब कुछ यही आएगा, कुछ भी बाहर से नहीं आएगा। आप अपने सिलेबस को एक बार चेक कर लो, जो क्वेश्चन दे रहा हूं वो मिल रहा है उसमें, तो सब यही पढ़ना है, कुछ और नहीं पढ़ना है। तो देख लो ध्यान से, पहला क्वेश्चन आपको पढ़ना है। ये देखो financial accounting का पेपर हो जाएगा BCom 2nd semester के लिए। Financial accounting में आपको क्या पढ़ेंगे, यह है लेखांकन क्या होता है, लेखांकन का अर्थ के बारे में आपको देखा, लेखांकन क्या है उसके अर्थ के बारे में आपको लेना है और साथ ही साथ परिभाषा को बताइए, उनके क्षेत्र के बारे में बताना, परिभाषा को आपको याद कर लेना है। लेखांकन अकाउंटिंग का, लेखांकन को हम अकाउंटिंग बोलते हैं, इसका अर्थ क्या होता है और इसका सिद्धांत क्या होता है, ये सिद्धांत और उनकी अवधारणाएं ये पढ़ के जाना है आपको, याद रखना। अकाउंटिंग जो होता है उसका अर्थ क्या है, पर, मतलब उसकी परिभाषा क्या होगी वो आपको बताना है। दोहरा लेखा प्रणाली क्या होती है, दोहरा लेखा प्रणाली के गुण दोषों के बारे में बताना मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, मोस्ट मोस्ट वेरी, ये छप रहा है पेपर में, इसको याद करके जाइए। दोहरा लेखा प्रणाली क्या होती है, ठीक है। और यहाँ है देखो, यहाँ बोला गया है रोज ना कह सकते हैं रोजना मच्चा क्या होता है, इसकी विशेषता के बारे में। रोजनामचा क्या होता है इसकी विशेषता के बारे में। खातावाही, खातावाही जो होता है उसका अर्थ, उसकी परिभाषा, तो खातावाही किसे कहते हैं उसके बारे में, ठीक है। खातावाही किसे कहते हैं उसके बारे में आपको याद करना है। यहाँ है तलपट, तलपट का अर्थ क्या होता है, तलपट का अर्थ क्या होता है, तो तलपट की परिभाषा आपको देख लेना है, परिभाषा आपको याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अंतिम खाता लाभ हानि खाता, ठीक है। अंतिम खाता क्या होता है, अंतिम खाता जिसे फाइनल अकाउंट बोलते हैं, इसकी और इसके लाभ और हानि खाता, एक होता है अंतिम खाता, एक होता है लाभ और हानि का खाता, उसके चिट्ठा के बारे में बताना है। और यह है समायोजन, समायोजन का अर्थ क्या होती है, विशेषता क्या होती है, समायोजन किसे कहते हैं, ये यहाँ पे याद करके जाएंगे, ठीक है। समायोजन क्या होती है, ठीक है, ये यहाँ पे याद करके जाएंगे। उसके बाद में होता है किराया, किराया क्रय जो होता है, देखो किराया क्रय पद्धति, किराया क्रय पद्धति क्या होती है, एक एवं कि यहाँ बोला गया है किस्त भुगतान पद्धति में अंतर, किस्त भुगतान पद्धति में अंतर क्या होता है, किराया क्रय पद्धति क्या है एवं किस्त भुगतान पद्धति में अंतर, दोनों में आपको देखना है अच्छी तरीके से। देखो ध्यान से रखना, किराया क्रय पद्धति किसे कहते हैं और किस्त भुगतान पद्धति में अंतर, इन दोनों में अंतर आपसे पूछता है, इन दोनों में अंतर क्या होगा, तो इन अच्छी तरीके से आप पढ़ लेना, अच्छी को उसको एक बार में पढ़ लोगे तो याद हो जाएगा। यहाँ देखो, यहाँ है शाखा, शाखा और तलपट के सम्मेलन में जो जनरल कह सकते हैं विशिष्टियां बताना है वो आपको देखना है, ठीक है। प्रविष्टियों के बारे में कोई दिक्कत नहीं, हो सके तो उसको पढ़ लेना, ना हो तो उसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको ये क्वेश्चन जरूर पढ़ना है जिसे कहते हैं विभागीय लेखों के उद्देश्य और लाभ क्या होते हैं, ठीक है, डिपार्टमेंटल अकाउंट्स के लाभ क्या होते हैं, ये पढ़ेंगे बस, लास्ट खत्म, पेपर खत्म पूरा, बस यही पढ़ना है। यह है लेखांकन का अर्थ क्या है, ऊपर बता चुका हूं, इसको छोड़ दीजिए। प्रकार, सीमाएं, उद्देश्य, परिमाण, प्रकार छोड़ो, खत्म। यह है खातावाही का अर्थ क्या होता है, ये भी क्वेश्चन बता चुका हूं, ऊपर छोड़ दीजिए। यहाँ है किस्त भुगतान पद्धति की विशेषता है, किस्त भुगतान पद्धति किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पढ़ लेना, ये क्वेश्चन शॉर्ट मिलेगा, ऊपर माने लॉन्ग मिलेंगे। ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहा है नगद मूल्य की गणना और परिभाषाएं, ठीक है, नगद मूल्य क्या होता है, उसकी गणना किस तरीके से है और उनकी वार्षिक विधि आपको बता देनी है। विभाग एवं शाखा, देखो विभाग किसे कहते हैं और शाखा क्या होता है, कोई विभाग होता है उसकी कुछ अलग अलग ब्रांच खुली होती है उसी को शाखा कहते हैं, और विदेशी शाखा किसे कहते हैं, उनकी विशेषताएं। बस आप 2022 के टॉपर बनने वाले हैं, बस इतना क्वेश्चन पढ़ लो, ज्यादा से ज्यादा 17 से 18 क्वेश्चन होंगे, टॉप 10 की लिस्ट में आने वाले हो। पेपर में आपके क्वेश्चन 10 से 12 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और मैं 17 क्वेश्चन दे रहा हूँ, दो चार एक्स्ट्रा पढ़ लो, बस यही पढ़ना है, कुछ और नहीं देखना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you, love you, bye bye, take take care.